ठीक है और वो सेव करके रखना है अटेंडर साथ साथ लगा करेगी ठीक है और मैंने जो पैटरन बताया है रोलमबर का पहले रोलमबर स्पेस और फिर आगे नाम ठीक है इसी तरह अटेंडर से लगेगी मैं किसी टाइम पे भी ना हादरी ले सकता हूं तो इस पैटरन के ओपर किसी का नाम से नहीं हुआ तो वो खुछ जिम्मेदार है मैंने उसकी अप्सेंट लगा देनी है बैसे पूरा टाइम पे बेठा रहे बाद में अटेंडर्स किसी की शॉर्ट हो गई जिम्मेदार है मैंने नहीं कोई और बात पूछी है तो बता है कोई बात नेक्स मेस्टर में कोई और कोई बात करना चाह रहे हैं कोई सिजेशन देना चाह रहे हैं तो बता दें ताकि एक ही दफार जो है स्मूथ ली फिर स्टार्ट कि रहा सकते है कोई भी नहीं है किसी को भी कोई मिस्टा उंची बोलने हैं जिसने भी बोलने है जिस टाइम पर मैंने टेंडर्स ली उस टाइम पर जो एपसेंट हुआ तो वो एपसेंट ही है जो मर्दी हो जाए किनेट का इश्यू हा जो भी है वो मेरा इश्यू नहीं है सर कैसे आप कह रहे थे नेम इस फैटरन से होना चाहिए आप इवनिंग और मॉर्निंग की सर कठी क्लास नहीं आने थी नहीं जो इवनिंग वाले हैं वो क्लास लेफ्ट करते हैं चले फिलाल आई ले ले ना नेक्स टाइम ख्याल कीजेगा मॉर्निंग ये लगए इवनिंग ये लगए मुझे लगता फिर मैं केली हो इदर फिर मैं भी लेफ्ट कर देंगे नहीं सारी हैं सारी हैं इतने पार्टिस्मेंट हो भी सकते मेरी क्लास में सारी हैं दोनों साइड से हैं नूर हर दफ हम राइक खोल के चुप कर जैती है जी नूर क्या कहना जा रही है वाथ मी आ रही है वागए और बोलोगे हैं पर हैंड फ्री पास रहके लेड़ के अगर लेक्चयर लेएगे वहास नहीं आरही है बहुत दूर से आ रही हैं अब आपना माईक ठीक करें तर अब आई है इसरी बार गोलना है बन्दा है अड़ी चंगीले अलंदा है तर्जी पांसो वाली है है हुआ वाव एक उरीजिनल है यह किसे ने तर्जी चूट फड़ेया यहां तेता है अधर मैं यह पूछ लेने हैं वो अपने पास रखने हैं या ग्रूप में सेंड करने हैं तर्जी पूछ रहे हैं जी वह अपने पास से भी रखने हैं और मुझे सेंड भी करने हैं एक मिनिट जी अलव अन्य वह अगयों गते हो जी जी नहीं किते हो जी जी हेलों किते हो आरी अजय है मैं आखे समय कर दो कर दो ही प्वेंग कि अब कर दो पर आप दो हम एक हम चले चलते हैं चले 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 मैं क्लास ले रहे हैं ते गदम नहीं थीख है हां जो अईचे करता गान्याओ करिंवीरे अ कर दो झाहतरा है क्लास के हवाले से अगर कोई स्जेशन हैं तो बता दें इंशाला इस दो आपको स्लाइड्स में मिलेंगी प्रेजिंटेशन की बुक्स जो है आउट लाइन्स में जो है वही रिक्मेंड़ बुक्स है वह आपने कुछ डाउनलोड करनी है उसमें से पढ़ना है मैं आउट ला साथ और कुछ इसाइनमेंट्स कुछ जो होमवग और शायनमेंट्स में फरक हुआ करेगा लेकिन जो होमवग है वो चैक हुआ करेगा लाजमी लोग अपना एक अलागत से रिजिस्ट्र बना लें उसके हवाले से उसको देख तरहा करेंगे फुप्दर मुझे कर्कतरी रख लें बाग की जो है इन्शाओला हो से जो है ल t एक आपकर लें कर ल किका फीलिएंग है जिन मोबाइल में होती है शेर कर दें इस तरह कर लें कोई चीज है मैं आपको स्लाइड्स जो है वो परवाइब कर देंगे उपसो जो पूरे वीक में बढ़ना होगा वो स्लाइड्स पेले मिल जाया करेंगी को बात पूछनी है तो पूछ लें कि एनिवन कोई भी सब कोई सारे ठीक है क्या है कोई भी नहीं बोल रहा है सर आपकी खुशी में हमारी खुशी मेरी खुशी की बाद इस तरह के न मक्षनी लगाने मैं मुझे काम करके दिखाएंगे मैं फिर खुश होता हूं बातों से खुश नहीं होता हूं मुझे कुछ लोगों की कौरडिनेशन प्संद नहीं आई स्पेशली इवनिंग के सी आर और जी आर की मैं उपन नहीं बात करना हूं लेकिन रैलेटिवली मुझे उनका मिजाज पसंद नहीं आया ठीक है और इवनिंग की क्लास का एज़ अहूल पर्टिकुलर्ली उनके सी चार और जी आर मॉर्निंग वाले भी बहुत कोई एक्स्ट्रीम किसम के अच्छे बच्चे नहीं है ठीक है लेकिन एवनिंग के निस्बत बेहतर थे तो होफ सो बता दिया है अब आप लोग जो अपनी खामियां कूपियां है इन पर खुद ही काबू पा लें देख लें कर लें और मिस क्यम्मुनिकेट हुई हैं बहुत सी चीज़ें तो होफ सो इन्शालला मेरी कोश्चिश होगी कि इस दफा इस दफा सारी चीज़े जो है खुद कंट्रोल करूं खुद मॉनीटर करूं और फुद हैंडल करूं ठीक है तो मैं जो है समझ रहा था कि आप लोग थोड़े से नहीं काफी से समयदार है लेकिन आप लोग थोड़े से भी समयदार नहीं निकले को कन्फूजन है तो पूछ लें कोई बात है को क्लेर करन हैं अभी पूछ लें है किसी भी हवाले से तक में आ जाएगा मैंने ग्रूप में शेयर किया था मैं इस वीकंड यह वीकंड ले जाओंगा इस वीकंड में जो रहा है कि अगर खुलने के चांसिस कितने हैं किसमेस्ट्री ओनलें गयाद जए जो अगर खुलने के चांसिस को पता होगा बाराल मैं तो इस पर आय नहीं दे सकता फिर भी आपका कोई जात्ती तो जुर्बा ओत बहुत हैगा माशाला फिर भी थोड़ा यह उस्तों दसुद से नहीं मेरी इस पर आये जो है बार अलग यह रहा कि आपके एक्जैम फिजिकल होंगे ठीक है और फर्दर सुना है आप लोग शिकायतें बहुत लगाते हैं ठीक है आप लोगों से मराथ स्टूडेंट्स जन्रल इन जन्रल बात कर रहा हूं तो इन्वेस्ट्री कह रही है कि जो है बच्चों को रिलेक्स भी किया लीनियंट भी रखा कई हवालों से और जिन लोगों के पेपर डिस्टरब हुए थे अटेंप्ट जिनकी पूरी नहीं हुई थी उनको दुबारा मोका दिया गया पेपर अटेंप्ट करने का और उन्होंने अटेंप्ट किया लेकिन ब कर दिया उन्होंने का जी तुसी भी थोड़ा या सिद्धे हो जो असी करेंगे सवाल ये किया कि पूरा हफ्तार में क्लासे होंगी चार दिन क्लासे नहीं होंगी जी ने टाइम टेबल स्कैयूल जो है पर क्लास तीन क्रेट आर वाली जो है वो फोर वीक में जो है कनवर्ड कर दी है 48 लेक्चर जो है हर हवते में चार लेक्चर लेने हैं निया टाइम टेबल बन गया है फर्दर उसमें पीचर के हवाले से अभी कुछ रहती है तो उस हवाले से जो है एक दो दिन में क्लेर हो कि आपको आ जाएगा ठीक है इसको इंट्रिक्टरी सब्सक्राइब कर दीड़ा है इसको theoretical mechanics भी क्या दिया जाता है तो उस हवाले से इसको हम देखेंगे इससे पहले भी आपने दो दो कोर्स पड़े हैं ना mechanics के mechanics 1 और mechanics 2 जी सर दो कोर्स पड़े हैं कोई बता सकता है mechanics 1 और mechanics 2 में क्या किया था overview लेना है मैंने आपका test नहीं लेना है overview लेना है उसमें आपने क्या देखा था ताके मैं आपको फरक बता सकूँ के इस semester में हम क्या पढ़ेंगे बहुत आवाज ठीक नहीं आ रही है अब ठीक है सर नहीं यह आपकी नहीं ठीक नहीं लग रही है नहीं काम ही आ रही है है और अगर ठीक हो कि इसकी आवाज में शौर है तीसरे और चौत्रे समेस्टर में बढ़ा है ना कोष्ट मेंक्स का जी सर कोई और नहीं है जिसका माइक बेटर हो जी सर तीसरे चौत्रे में पड़ा तीसरे चौत्रे क्या क्या बढ़ा था को ओवर्व्यू देने को अंदाजा हो जे मुझे भी जी सर वह पर इसिर डाइनेमिक्स पड़ी थी काइनेटिक्स और काइनिमेटिक्स पर जी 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 तीसर अच्छा इन जो लख़ आपने बूलें इनका मतलब होता है जी सर बसलें क्या क्या मतलब है इसका है अच्छा है जुआ जो तो अपडारी मोशन जो टू एंट फॉ मोशन डाइनेमिक्स जों से होकी तिया स्ट्री अब्च्छ्थि इन मोशन कानेटिक और कानेमेटिक्स प्रस की जाए मोशन की वज़ा को जानते हैं एक में नहीं जानते हैं और चलें मैं बताता हूं जी इस से पहले जो दो मेकैनिक्स पढ़ चुके हैं अच्छा पहले मेकैनिक्स का लफजी माइनी क्या है मोशन से निकला है ठीक है और यूजिली सेकंड आफ जो न्यूटन है F is equal to M में उसके अंडर इसको क्लासिकल मेकैनिक्स का लाओ भी कहते हैं इसके अंडर जो है पार्टिकल्स की मूवमेंट डिसकस की जाती है पहले जो हम देखते रहे हैं उसमें एल्जा हूल बॉड़ी थी उसकी विलास्टी वगएरा हम देखते रहे हैं ठीक है अगर आपको याद हो विलास्टी देखते रहे हैं उसके एकसलेशन देखते रहे हैं फोर्स ही तो उस उसमें खास बात थी जो शाहिद आपने अभी तक नोड नहीं की उसमें डेरिवेटिव वाला जो पॉर्शन था वो ज्यादा था ट्रांसलेशन रिलेटेड़ था मसले एक कार है तो कार के अंदर जो बॉड़ी है देखे कार के अंदर बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं ठीक थे तो हम एजा फूबूरे ऑब्जेक्ट को इकठा ले रहे थे और उसकी स्टडी ऋपर उसकी उपर तो उसमें मोमेंटम कितना इस इस हवाले से इस तरह की को मेजर मुजर बात्ते थी ठीक है यह वाली जो मेकानिक्स है इसमें डिसकस तो हम मोशन ही करेंगे लेकिन उसमें और इसमें यह फरक है वहाँ पर जो डेरिवेट अब था रेट आफ चेंज जो था उसकी इनवाल्मेंट ज्यादा थी यहाँ पर इं से इंपेक्ट क्या पढ़ रहा है उस हावाले से हम उसको अब्जर्व करेंगे ए मैं पहले स्क्रीन शेयर करता हूँ कि अच्छा जी यह कोई बॉड़ी है रिड़ बॉड़ी है रिड़ बॉड़ी से मुराज यह है कि जिसकी शेप चेंज ना होगती हो उनके पार्टिकल्स के दर्म्यान जो डिफरेंस यह डेशिन जो गएरा और डेल जो है इन्शाला जो नेक्स क्लास से पहले जहना मैं ना ओब भी थोड़ी तेर में ठीक है रिड़ बॉड़ी है रिड़ बॉड़ी से मुराद यह होता है कि डियूरिंग मोशन कोई से भी जो दो पार्टिकल्स हैं कोई से भी उस ब草ड़ी के ऊपकर कोई से भी दो points हैं, उनके दरम्यान जो distance है, वो constant रहे, fix रहे, कम या ज्यादा ना हो, एक body है, अगर उसके points के दरम्यान फासला कम या ज्यादा होता है, तो वो rigid body नहीं है, solid कहले, यह rigid होता है, इसमें जहां पर particle fix हैं, वहीं पर रहते हैं, motion में move करते हुए, उस body के उपर ज दो particles हैं, अगर उनके दरम्यान distance में फरक आजाए, तो वो rigid body नहीं है, तो rigid body कोई भी लगडी का block हो सकता है, पत्थर हो सकता है, गाडी है, सक्स कोई भी solid चीज जिसकी shape, जो है, as such change नहीं होती, तो जब वो move करेंगे, इस तरफ को इस direction में अगर वो move करते हैं, तो movement के होगी, क्योंकि force लगने की ही वज़ा से उसमें, जो है, तो जो force उसके उपर अपलाई हो रही है, वो motion में convert हो जाएगी, इस से जब आप के mind में हो, हमारे पास Newton का second law है, वो होता है, F is equal to ma, जितनी force होगी, उतना ही ज्यादा एक्सलेशन उसमें develop होगा, उसमें ही rate of velocity में उतना ही rate of change होगा, उसकी motion में, क्योंकि motion किसी चीज़ की जाती है, तो speed और direction दोनों के हवाले से discuss की जाती है, और उसको velocity का जाता है, velocity जो है, वो किसी body की, किसी particle की motion को describe करती है, तो जो acceleration है, वो rate of change of velocity हुआ करता है, तो यह जो rate of change है, ठीक है, यह उतना ही ज्यादा होगा, जितनी आप उसके उपर force apply करेंगे, तो यह major इसका है, इसको law of momentum भी बोलते है, momentum, कि मुमेंटम उसके अंदर कितना होता है, किसी को मुमेंटम की definition आती है, yes sir, product of mass and velocity, mass and velocity, उसको क्या बोलने है, momentum, momentum, good हो गया जी, ठीक है, इसको represent i से करते हैं, पी से नहीं, पी से जी, पी से, बिलकुल पी से करते हैं, ठीक हो गया जी, यह हमारे पास momentum है, और इसको पी से टिनोड करते हैं, जरह इसको देखेगा, f is equal to m में को, f, acceleration किसके बराबर हुआ गरता है, rate of change of velocity, velocity के derivative के, जी ऐसे ही है, जी सर, जी सर, यह वेक्टर है, ठीक, ऐसे ही होता है, mass जो है, यह constant है, मानते हैं कि constant है, mass constant है, आई है नहीं, जी सर, जी सर, rigid body का mass constant होता है, ठीक है, तो यह mass derivative के अंदर भी जा सकता है, जिस सरा constant common ले सकते हैं, इस सरा multiply भी किया जा सकता है, तो किया जा सकता है, किया जा सकता है कि नहीं, जी सर, जी सर, जी सर, जी सर, मैं चेक करहा हूँ कोई कौन-कौन सोया हुआ है, नेक्स्स टाइम ख्याल कीजेगा बलके ख्याल का कीजेगा ऐसे ही होगा जिन्होंने बेलबूल करना ना त्यार शार होके बैठ जाया करें कैमरे वान हुआ करेंगे जी सबके ठीक है M V लिखा हुए D P ठीक है M V लिखा हुए D P तो बैसी किली जो न्यूटन का सेकंड लॉव है यह वाला बैसी किली वह रेड़ ऑस चेंज ऑफ मुमेंटम है जितनी फोर्स ज्यादा होगी उतना उसमें मुमेंटम ज्यादा होगा जितनी force काम होगी उसमें उसका momentum काम होगा तो इसको इस शकल में हम लिख लेते होते हैं ठीक है तो लेकिन असल शकल जो है इसको law of momentum भी बोला जाता है इनर्शिया भी बोलते हैं इनर्शिया क्या चीज़ होती है तर जिस्टिविटी होती है हां जी हां जी है उस्मान माइक निया ले लो अच्छे वाला अवाज नहीं आती है इनर्शिया क्या होता है सारे सोई हुए हैं सर किसे भी बॉड़ी की वह खासियत जो प्लाफ लगने वाज तबदिली की मुझामत करती है मुझामत करती है और ये जितना मैं ज्यादा होगा उसका इनर्शिया उतना ज्यादा होगा जी सर, जी सर, इतना ही द्यादा होगा न, वो ऐसी है, जी सर, इनर्शिया रिजिस्ट करता है, अपूस करता है, बाडी की मोशन को, is it? टीजिस्ट इसर, यह तो बेसिक जनरल मोटी मोटी सी बातें हम कर रहे हैं, अभी हम तो वर विजुसा ले रहे हैं, ठीक है, तो होता किया है, कभी जल्दी में सीड़ियां उतरे नीचे, तेजी में कभी, गरमेंक्सर हम इस तरह किया हरकतें करते हैं, जल्दी से सीड़ियां कि यह सर तो म greatest व गह गे गर्रिल्ड यह पाइदान है फिलर है या दिवार है उस पह हम हाथ लगाते ह outreach तर्म लेना होता दहां पर नहीं लेना होता जी सर तो है परण किता है अ आ ही मिन को पगड़ते हैं अ बाण काऊ न दोly conquered a ऐसे करते है न में ड्रीघ का लगता है अंडी ड्री पर करते हैं यह वography को ट को टान्र हमने डिया कि वजह से खो ए और उस से एफेक्ट कि सह रागा आता है आपकी बाड़ी में उस्वकर जब जटिका लें सरे च्पीड़ जाती स्पीड तो स्लोग जाती एक chemical हम बेंड कर जाते हैं फिर सीधे जाते हैं में बेंड हो जाते हैं फेंड हो जातेह है किram sprinkled हिए रोटेट इंगट आता है कि रॉटेटिंग एफेक्ट आता है यह जब हम किसी पोइन को फिक्स करते हैं लिल्कुछ सभी और ठी कि ऐसे याकात तमी पॉर सपाई होती तो ट्रॉनिंग इफेक्ट आता है और हम मुडं can तो एक चीज़ हो गई दो चीज़े हो गई ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन मोशन एक बिलकुल लाइन में और एक होगी रोटेशन ठीक है तो इन दोनों को इकठा स्टड़ी करे तो इसको जनल मोशन बोलते हैं क्या बोलते हैं जनल मोशन तो जनल मोशन का डिसकेशन है वो मेजर वन ओफ दे मेजर पार्ड ओफ दिस कोर्स और उसमें जो है जनल मोशन जो है यानि ट्रांसलेशन प्लास रोटेशन इन दोनों को इकठा स्टड़ी करना है यह एक मेजर डिफरेंस है इन पिहले आपने जो मेजर वन्हें इसमें मीजर यह है के जो इमपक्ट है टरनिंग एफेक्ट आता है छिजये जो इनर्शीया आता है तो उससे जो टरूनिग के वेपक्ट को मोम्मेट बोलते हैं. ठीक है तो वो मुमट ओफ अनर्शिया जो है वो हम इसमें कैलकुलेट किया करेंगे जन मेजर दो हिससे मैंने बताए एक जनरल प्लेन मुशन बताया और दूसरा मुमट ओफ अनर्शिया बताया यह दोनों इंपॉर्टेंट इस हवाले से हैं मेकैनिक्स के अंदर के स्पैशल न्गी कि अंदर वी टैनिक इफेक्त आ सकता है तो उस टैनिगए उप्टक का ये यह प्रविजो को सकता है कि मैं मेसले को पिलर पगार यःव बेज्ये बगार है तो तो तूट सकता है तो उसका वो मुमम्मण ओफ इनर्शिया जो है वो कैलकुलेड करते हैं ताकि कि टैन तो यह दो इसके मेजर पोर्शन्स हैं बाकी आपने पहले देखा हुआ हो सकता है कि जो आउड लाइन्स हैं जो रिवाइज आउड लाइन्स हैं तो उसमें अगर बेसिक डेशनेशन तो गहरा भी हुई आप पिछे एक्वेशन्स पढ़ते रहे हैं फिजिक्स के अंदर कितन कि वेशन्ओ मोशन्स होती है तीन ओटिया यह सार निए प्लस एटज और फिर होती है टुए आइसए इस एकल तुए एस्टार किए एकल टू थी ऑख गएगी अगई एगई आग एटी अटी मिन मेरह दिन से निकली पाती है और यह स्केर माइनस विए स्केर अगल टू तो हो सकता है वो भी अगर आउट लाइन में हुई तो उनको भी हम देखेंगे तो मेजर जो हमारा यही है कि वो जो मूमेंट है रिड़ बॉड़ी की उसको डिस्कुस करना है और जो इनर्शिया क्रियेट होगा उसकी कैलकुलेशन दर उसका इंपेक्ट क्या है उसका इफेक इसमें हमने पढ़ना है इसमें इंटिग्रेशन इन्वाल तो इस वज़ास में इंटिग्रेशन इन वाल है और आ ए इंटीड इंटीड़ियेंट इंटीकरशन g भी मर्टीबलें इंटीडेशं भी जो है मतनली डू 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 little new girl इस रख Words फंकशन अव मल्टि वेरियेबल्स, I don't know, आपने कैलकूलस में पढ़े हैं यह नहीं पढ़े हैं, तो उसका टच है यहां पे पार्शल डेरिवेटवस भी नवालव हो सकते हैं और मल्टी डेरिवेटल मल्टी इंटीग्रेल्स जो है वो भी इनवाल्व रहे हैं और बाकी फुर्दर आगे जब हम जिससरा आगे जाते जाएंगे इसको एक्सप्लोर करेंगे यह सिर्फ इंट्रोड़क्टरी था अज इसमें जो मेजर पोश्चन्स हैं पहले जो आपने द जाती है और इस्ट्रक्शन किस तरह ही है अगर गुंजाइश हुई हमारे कट्छे बढ़ने कि तो हमें कट्छे बढ़ने कि अगरेंगे क्लासेज अधर वाइस हम अलग अलग क्लासेज लेंगे ठीक है सर जी मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड करके देखी तो उधर ना इसका मतलब सांड रिकॉर्ड नहीं होता को एक लास का अधिर अच्छे वाला मॉबाइल हो हम्जा सर जी वो कह रहा है नदर एप यूजिंग माइक्रोफून उपस तो फिर यह आपका इश्यू है ना लोग करते ह इसाथी कर देूं तो डिम्ण बनी है नहीं आप फुद गरेजी मैं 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 सवय होय वह थे करeszके ऑं कारी नेक्सर WILLयी और झो मॉर्निंग को लिंक सेंड गरूn ऑ ऑ मॉनिंग में लिया करें के गलास और जाई इव papers इवनिंग वाले लिया करेंगे ये शौक बिल्कुल ना पालिये इवनिग में चलास लें इवनिग आले मॉनिंग में एटेंड इस नहीं लगेगी अटेंडिस मोनीटर होगी जवा प्रॉपर और ये भी पॉसिबल है कि किसी वक्त भी है चोडी साथ या कोई और उनका रिप्रेजेंटेटर चेक करें वो क्लास में as a guest क्लास में वो एंटर हो तो यह आप लोगों के डिपेंटर करता है मुपल होंगी आपकी जो पास है पता नी टाइम टेबल हमें नहीं मिला भी अवर कास पास समय तो मेरी तो मेरी तो इसमांसिबेर्टि नी ना आपको टाइम टेबल देना है तो बता अधर हुन नूर दिया वाज निकल आई ये लड़ाई वे ले आई वाज निकल दिये अग्या पिछ माई खराब हुंदा है सद्जी उन्हें अन्फिल आके बोली देना इस वाज दे तुम बड़ा नजर राखना है तुम हम्जा मुड़दा नहीं बाजिया ले शोग पूरे नियों है यह तक बाजिया नगलना कार कर के जी नूर जी से तर कुछ भी नहीं नहीं टाइम टेपल मैंने देना है मुझे बता दे तो मैं देता हूं तर नहीं वैसे आपको बता रही थी कि अभी हम कैसे आप मुझे यह पता दे ना अच्छा सर्दी सोरी नहीं बताओंगी कोई न कोई किसी वैजा से कोई बात लटक जाए हैं नहीं सर्दी नहीं और क्या यही रात दे नहीं सर इस दफाम बड़े सीरियस है नहीं नहीं इंशालला सीरियस नहीं महा सीरियस होंके जब मंडे को आप इंशालला रिजल्ट देखें तर मंडे को आना है जी से मंडे को रिजल्ट आना है पता नहीं मैंने बता दिया का आना है ओक जी अलाव ओके सर अलाव आफिर अलाव आफिर